हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 15 February 2020 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चन हैं, आपके एग्जामिनेशन में काम आएंगे। शुरू करते हैं, पहला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। उन्नीस February की सुबह ग्यारह बजे हम लोग करंट अफेयर्स वीडियो लेकर आ रहे हैं, जो दो महीने का होगा, जनवरी और February का। ओके, सुबह ग्यारह बजे बुधवार को आप देखना मत भूलना, ठीक है। बहुत सारे लोग ये डिमांड कर रहे थे कि पूरे दो महीने का करंट अफेयर्स चाहिए, जितना भी अब तक है वो सबका, तो वो हम लोग लेके आ रहे हैं बुधवार को ग्यारह बजे। पहला क्वेश्चन लेते हैं आज का। केंद्र सरकार ने प्रवासी भारतीय केंद्र का नया नाम किस पूर्व विदेश मंत्री के नाम पर रखा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा सुषमा स्वराज। ओके, अब इसका नया नाम क्या होगा? सुषमा स्वराज भवन। ओके, प्रवासी भारतीय केंद्र जो है वो देश की संस्कृति से प्रवासी भारतीयों को जोड़ने का काम करता है। ये ऐलान किया है विदेश मंत्रालय ने, विदेश मंत्री ने अभी जो है एस जयशंकर ने। अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्र सरकार ने विदेश सेवा संस्थान का नया नाम किस पूर्व विदेश मंत्री के नाम पर रखने का ऐलान किया है? यहाँ पर बात हो रही है विदेश सेवा संस्थान की। इसका भी आंसर वही होगा, सुषमा स्वराज। विदेश सेवा ये संस्थान जो है वो देश का एक अग्रणी प्रशिक्षण केंद्र है और यहाँ पर राजदूतों को प्रशिक्षण दिया जाता है। ओके, तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अभी जो है उन्होंने तेरह February को पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के नाम पर इन दोनों संस्थानों के नामकरण की घोषणा की है। तो अब ये जो है विदेश सेवा संस्थान वो जाना जाएगा सुषमा स्वराज विदेश सेवा संस्थान। ओके, देखिए दरअसल सुषमा स्वराज की जयंती चौदह February को थी, मनाई जाती है, तो उनको सम्मान देने के लिए केंद्र सरकार ने ये फैसला लिया। सुषमा स्वराज का जन्म हुआ था चौदह February उन्नीस सौ बावन को, ओके, नाइनटीन फिफ्टी टू को, जबकि उनका जो निधन है वो हुआ था छह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को, पिछले साल। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। वित्त मंत्रालय ने हाल ही में एक रुपए के करेंसी नोट का मुद्रण नियम दो हज़ार बीस उसको नोटिफाई किया। तो इसके अनुसार एक रुपए के नए नोट पर किसका सिग्नेचर होगा? हम लोग देखते हैं अक्सर एग्जामिनेशन में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। इसका आंसर है वित्त सचिव अतनु चक्रवर्ती। ओके, नाम ध्यान रखना, वित्त सचिव एक रुपए के नोट पर वित्त सचिव का ही सिग्नेचर होता है, लेकिन इस बार जो है नाम ध्यान रखना, वित्त सचिव कौन है अभी? अतनु चक्रवर्ती, तो उनका नाम होगा। ओके, वित्त मंत्रालय जारी करता है एक रुपए का नोट। इसके अलावा जो करेंसी है वो आरबीआई जारी करता है। तो नए नोट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऊपर लिखा होगा और भारत सरकार लिखा होगा। एक रुपए के नए नोट में वित्त मंत्रालय के सचिव या अतनु चक्रवर्ती का सिग्नेचर होगा दो भाषाओं में, दोनों भाषाओं में, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। ओके, और पहले की तरह होगा, जैसे नोट में सिक्के की प्रतिकृति होती है और उसमें रुपए का सिंबल बना रहेगा, सत्यमेव जयते होगा, नंबरिंग पैनल होगा, एल लेटर में छपा होगा। ओके, और ये जो नया नोट है वो कलर देखने में पूरी तरह पिंक ग्रीन नहीं लगेगा, थोड़ा चेंज करके इसमें लाया जा रहा है। चलिए इसी से रिलेटेड है अगला क्वेश्चन। वित्त मंत्रालय ने हाल ही में एक रुपए के करेंसी नोट का मुद्रण नियम 2020 अधिसूचित किया है, यानी नोटिफाई किया है। तो इसके अनुसार एक रुपए के नोट पर किसका चित्र होगा? अक्सर एग्जामिनेशन में चित्र के जो क्वेश्चन है वो आते हैं कि किसका नोट, दो सौ रुपये के नोट पर किसका चित्र है, सौ रुपये के नए नोट पर किसका चित्र है, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर होगा सागर सम्राट। ओके, सागर सम्राट क्या है? तो तेल खोजने का एक प्लेटफॉर्म है, एक ड्रिल शिप है जो तेल और गैस के कुओं को खोजने के लिए समुद्र में ड्रिलिंग करता है। ओके, और ये मुंबई से के मुंबई के तट से एक सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर बॉम्बे हाई में स्थित है। बॉम्बे हाई में वहाँ पर है। और इसका जो मैनेजमेंट है वो तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी ONGC करता है। और सागर सम्राट की जो ड्रिलिंग है वो अट्ठारह हज़ार फीट वो गहराई है इतनी। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है कि सागर सम्राट का फ़ोटो जो है एक रुपये के नोट पर होगा। उन्नीस सौ तिरासी से यानी 1983 से अब तक जितने भी नोट छपे हैं उन पर सागर सम्राट की ही फ़ोटो रही है। ओके, तो एक इम्पॉर्टेंट बात थी, आपने जाना। अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले आपको बता दूं कि इसका PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में डाउनलोड का लिंक आ जाएगा। वैसे अब मैंने डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक देना शुरू कर दिया है। क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ यानी FIH उसने किस खिलाड़ी को साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी यानी FIH player of the year पुरुष चुना है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर है मनप्रीत सिंह। ओके, उन्हीं की कप्तानी में भारत ने बीते साल यानी 2019 में नवंबर में ओलंपिक क्वालिफायर में रूस को हराकर टोक्यो ओलंपिक का टिकट हासिल किया था। और इस अवार्ड की रेस में बहुत सारे दुनिया भर के बड़े-बड़े जो खिलाड़ी हैं वो सब थे, जैसे वर्ल्ड चैंपियन बेल्जियम के हैं विक्टर वेगनेज, आर्थर वान डोरेन, ऑस्ट्रेलिया के हैं एरॉन जेलेविस्की, एडी ओकेंडिन, इसके अलावा लुकास विला, ये सब इन सबको पीछे छोड़ के मनप्रीत सिंह ने ये अवार्ड एक तरह से जीत लिया। तो देखिए इस अवार्ड की जो शुरुआत है 1999 में हुई थी और उसके बाद से प्लेयर ऑफ द ईयर का जो खिताब है वो जीतने वाले ये पहले भारतीय हैं बन गए। तो ये भी क्वेश्चन हो सकता है आपसे पूछा जाए कि FIH player of the year का अवार्ड पहली बार किसने जीता, तो मनप्रीत सिंह है। ओके, और हाल के दिनों में अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड पाने वाले वो दूसरे भारतीय हॉकी खिलाड़ी हैं, इतना बड़ा अवार्ड। इससे पहले भारतीय हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल को World Games athlete of the year का अवार्ड मिल चुका है।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, एफ आई एच से ही रिलेटेड है, आप देख रहे हो। F I H male rising star of the year का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता, किस खिलाड़ी को मिला? इसका आंसर है विवेक सागर प्रसाद। ओके, विवेक सागर प्रसाद। देखिए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ है एफ आई एच, उसके सी ई ओ कौन है? थियरी वेल। ओके, और हॉकी इंडिया इंडिया में है, तो हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है, चेयरमैन कौन है? मोहम्मद मुश्ताक अहमद। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने 12 फरवरी 2020 को school health and wellness ambassador पहल की शुरुआत करने के जो है वो ऐलान कर दिया है। तो ये किस योजना के तहत ये शुरू किया गया है? इसका आंसर होगा आयुष्मान भारत। ओके, क्या होगा इसमें? तो इस पहल के तहत हर सरकारी स्कूल में दो टीचर्स को हेल्थ एंड वेलनेस एम्बेसडर चुना जाएगा। और केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने इस पहल की शुरुआत कर दी है, 12 फरवरी को की थी हाल ही में। और न्यू दिल्ली में इस पहल के लिए पाठ्यक्रम भी, एक सिलेबस भी शामिल किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, केंद्रीय कैबिनेट का फैसला है ये। केंद्रीय कैबिनेट ने तीन सरकारी बीमा कंपनियों, कौन कौन है? United India Insurance, National Insurance और ओरिएंटल इंश्योरेंस, तो उसमें कितनी राशि का पूंजी डालने की मंजूरी दी है? इसको इंग्लिश में कहते हैं कैपिटल इन्फ्यूज़न। इसका आंसर होगा ढाई हजार करोड़ रुपए, पच्चीस सौ करोड़ रुपए। ओके, देखिए केंद्रीय मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने इसके बारे में बताया और कहा है कि तीनों कंपनियों की जो वर्तमान वित्तीय सेहत है, फाइनेंशियल कंडीशन है, वो ठीक नहीं है और इसी को देखते हुए उसमें पूंजी डालने का फैसला किया गया है। और मार्च 2020 के आखिरी तक इन तीनों बीमा कंपनियों के का जो प्रस्ताव है विलय करने का, उससे पहले ये पूंजी डालना जरूरी हो गया था। तो तीनों कंपनियां जो हैं वो एक कंपनी बन जाएगी मार्च के एंड तक, तो ये भी ध्यान रखना है। और इसका ऐलान कब हुआ था कि तीनों कंपनियों को एक साथ मिला दिया जाएगा, एक बीमा कंपनी बना दी जाएगी। ये 2018-19 में तत्कालीन जो वित्त मंत्री थे उस समय अरुण जेटली, उन्होंने इसका ऐलान किया हुआ था। हालांकि इन कंपनियों की जो खराब वित्तीय हालत थी इसकी वजह से विलय का काम पूरा नहीं हो पाया, तो, तो अब ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर अकाउंटेंट्स यानी आईसीएआई का 2020-21 का नया अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट किसे चुना गया? इसका आंसर होगा अतुल कुमार गुप्ता, वो पिछले साल उपाध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, एनडीआरएफ द्वारा द्वितीय बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2020 उसका आयोजन 11 से 13 फरवरी को किस शहर में किया गया? इसका आंसर है भुवनेश्वर। और क्या हुआ अभ्यास में? तो ये बाढ़, भूकंप, तूफान, इन दौरान जो आपदाएं आती हैं उसको कैसे निपटा जाए उसको लेकर। और इस अभ्यास में बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, श्रीलंका और नेपाल ने हिस्सा लिया। दो बिम्स्टेक देश हैं जो जिन्होंने हिस्सा नहीं लिया, थाईलैंड और भूटान। तो बिम्स्टेक जो है उसका फुल फॉर्म क्या है? Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. Okay, सात देशों का समूह है दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया के। कौन कौन है? भारत, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। ओके, ये सब बंगाल की खाड़ी के पास स्थित है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट Current Affairs. और आपको फिर से बता दूं कि उन्नीस फरवरी को जनवरी और फरवरी का टोटल Current Affairs वीडियो लेकर आ रहे हैं हम लोग बुधवार की सुबह ग्यारह बजे। तो देखना मत भूलना, अभी से ही इसको नोट कर लो, उस दिन टाइम निकाल लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तमाम जो भी एग्जामिनेशन होने वाले हैं, जैसे अभी जो S S C C G L का एग्ज़ाम होने वाला है, सी एच एस एल का एग्ज़ाम होने वाला है, इसके अलावा जो रेलवे का ग्रुप डी और एन टी पी सी एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है वो वीडियो। ओके, और आपको बता दूं कि उसका जो PDF है वो भी अभी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना अभी से ही। और 2019 का जो Current Affairs है जनवरी से दिसंबर तक का बहुत रिच कंटेंट है, वो Amazon पे अवेलेबल है, तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। ओके, और उसका PDF भी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है ही। और अभी जो आप देख रहे हो 15 फरवरी 2020 के इंपॉर्टेंट Current Affairs, उसका PDF मेरे बगल में अवेलेबल हो गया है, तो अभी आप क्लिक कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए, वरना लिंक गायब हो जाएगा। और दोस्तों जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। कल मॉर्निंग को मिलेंगे।